Hey guys, welcome back again to our fresh video. तो इस वीडियो में मैं आपके कई सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूं। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है CBSE improvement and private candidates के लिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बेसिकली आपको पहला जो डाउट स्टूडेंट्स का आ रहा था, कई सारे मतलब स्टूडेंट्स ने पूछा है कि जो improvement exam की जो लास्ट डेट है क्या वह थर्टी सितंबर थी, क्योंकि कई वेबसाइट्स में शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स, इस डाउट का मतलब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डाउट था, तो ये मैं आपको अभी के अभी क्लियर कर दूंगा स्टार्टिंग में। और फ्रेंड्स का मतलब कि और भी कई सारे डाउट्स थे कि हम एग्ज़ाम सेंटर कैसे चेंज कर सकते हैं improvement exam के लिए, और मतलब किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है अगर हम form भरते हैं improvement exam का। तो फ्रेंड्स, हालांकि अभी जो forms है जस्ट आपके रिलीज़ होने वाले हैं थोड़े दिनों में, तो ये वीडियो मतलब आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। और फ्रेंड्स, लास्ट में मैं स्टूडेंट्स के जैसे काफ़ी सारे डाउट्स आ रहे थे जो कि मतलब कॉमनली मतलब पूछे जा रहे थे, तो वो भी मैं कवर करूँगा लास्ट में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक एम रखते हैं 300 लाइक्स, तो फ्रेंड्स इतना तो आप कर देंगे। और अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूं कि जैसे कि कई सारी वेबसाइट है, अगर यहाँ पर आप जैसे सर्च करेंगे कि आप देख पा रहे हैं, जैसे कि ये देखिए यहाँ पर improvement exam 2021 आप जैसे कि सर्च करेंगे तो आपको जैसे कई सारे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आप इसमें आप देख सकते हैं, तो application form CBSE improvement exam 2021 application is available for 10th and 12th for the and the last date of submit the application form is thirtieth of September. तो फ्रेंड्स, इसमें मतलब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे थे, तो मैं इस मतलब आपका ये डाउट क्लियर कर देता हूँ। तो हालांकि मैंने जैसे कॉल रिकॉर्डिंग भी कई वीडियोज़ में करी है तो आपने सुना होगा, तो जो forms है वो अक्टूबर में रिलीज़ होंगे, ठीक है। तो ये किस बात में मतलब किस चीज़ की बात कर रहे हैं तो वो मैं बता देता हूँ। तो आप जैसे कि इनकी वेबसाइट खोलेंगे तो फिर आप यहाँ देख सकते हैं, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर लिख रखा है कि CBSE improvement exam 2021 application form can be submitted by through online mode at the CBSE Patrachar school dot in. तो फ्रेंड्स, ये पहली बात तो CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है, फिर भी मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ इसे। तो आप देख पा रहे होंगे ये मतलब कि जैसे ओपन स्कूल आपने सुना होगा, तो वो एक ये ओपन स्कूल की लिंक है। तो इसका मतलब KSC का मतलब है कपूर स्टडी सेंटर। मतलब कि जैसे काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं कि जो improvement के लिए अप्लाई करते हैं बट घर पे जैसे पढ़ाई नहीं हो पाती है तो कोई स्टडी सेंटर वगैरह ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये उस चीज़ की वेबसाइट दे रखी है, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, ये आपके improvement exam के forms के लिए नहीं है, ये बस थोड़ी अटेंशन बढ़ाने के लिए इन लोगों ने इस टाइप से मतलब वेबसाइट में ये दिया है। तो ये मतलब आपका सिर्फ और सिर्फ जैसे स्टडी सेंटर है, तो आप इन पे जैसे स्टडी सेंटर मतलब कि काफ़ी स्टूडेंट्स जैसे घर पे प्रिपेयर नहीं कर पाते तो उन स्टूडेंट्स के लिए मतलब स्पेशली है। वैसे ऐसे कोई मैंडेटरी नहीं है कि आपको मतलब अगर improvement दे रहे हैं तो आपको कहीं ज्वाइन करना पड़ेगा, बट आप मतलब आप खुद से भी कर सकते हैं घर पे। तो जैसे कि आप आगे देख रहे हैं कि the qualified teachers illustrated each lesson, मतलब कि टीचर्स मतलब आपको पढ़ाएंगे और आपको कोचिंग क्लासेस में मतलब कि जैसे मॉक टेस्ट वगैरह इस टाइप के मतलब चीज़ें होंगी जिससे आप मतलब अपने स्कोर अच्छा कर पाएंगे। तो ये मतलब सिर्फ और सिर्फ मतलब आपका स्टडी सेंटर की वेबसाइट है, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो, अभी आपके forms नहीं आए हैं, ठीक है। तो ये आपका पहला डाउट क्लियर हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए आपको फॉर्म भरते समय। तो फ्रेंड्स आप जैसे कि देख पा रहे हैं डॉक्यूमेंट्स में आपको पहला तो आपका जो admitcard है तो वो आपको देना है, और दूसरा मतलब कि photo copy of tenth and twelfth marksheet. तो फ़ोटो कॉपी हालांकि आपको आ, बाद में भी आप जब वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा तब आपको रखनी होगी, बट आप पहले मतलब सॉफ्ट कॉपी रख लीजिए, अगर अपलोड करने का ऑप्शन आता है तो आप उसे अपलोड कर सकते हैं। और मतलब कि पासपोर्ट साइज़ मतलब कि आपको फ़ोटोज़ अपलोड करनी होती है फॉर्म भरते समय, तो अपनी जो फ़ोटोज़ है वो भी रेडी रख सकते हैं आप। और फिर जैसे ये थ्री पासपोर्ट साइज़ वगैरह ये सब तो मतलब आपको अगर वेरिफिकेशन के बुलाया जाता है तब आपको मतलब ये देनी होती है, या फिर आप जब एग्ज़ाम देने जाते हैं तब। और फिर फ्रेंड्स आपको आधार कार्ड मतलब मैंडेटरी नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ आपका एड्रेस प्रूफ के लिए लिया जाएगा आधार कार्ड, तो आप दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं। तो ये तो आपके बेसिक जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं आपको फॉर्म भरते समय, तो ये मतलब मैंने बताया। और अब आपको मैं कुछ फैक्ट्स बताने वाला हूँ। तो इसमें देख सकते हैं आप, पहला पॉइंट तो सब हर कोई जानता है कि जो स्टूडेंट पास कर कर चुके होते हैं board exam वही स्टूडेंट improvement दे सकते हैं, पहला पॉइंट तो यही है। फिर द फिर जो सेकंड पॉइंट है, the CBSE improvement exam can be taken in one or more subject, ये भी हर हर किसी को पता है। फिर थर्ड पॉइंट है, the improvement examination is usually conducted the following following year, मतलब कि जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे दे रखा है कि अगर किसी स्टूडेंट ने ट्वेल्थ क्लास 2017 में या फिर 2018 में दी है तो वो 2019 के improvement exam दे सकता है। तो फ्रेंड्स ये मैं हर वीडियो में मतलब पहले बताता था, तो इसका मैं आपको मेन और एक और बात क्लियर कर देता हूँ कि अगर मान लीजिए इस एग्जाम्पल के हिसाब से किसी ने 2017 में ट्वेल्थ क्लास दी है या फिर टेंथ क्लास दी है, तो अगर वह उसने मतलब 2018 में अगर improvement exam दे चुका है और फिर से 2019 में देना चाहता है तो वो नहीं दे सकता, सिर्फ और सिर्फ एक मौका मिलता है आपको improvement exam देने का। फ्रेंड्स एडिशनल सब्जेक्ट का भी बता देता हूँ। एडिशनल सब्जेक्ट में मतलब आप improvement के साथ साथ तो एडिशनल सब्जेक्ट नहीं दे सकते हैं, बट आप मतलब सिक्स विद इन सिक्स ईयर्स, मतलब आपने अगर 2020 में पास किया तो 2026 तक आप एडिशनल सब्जेक्ट के एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये एडिशनल सब्जेक्ट के लिए मैंने बताया। अब मैं आपको बता देता हूँ एग्ज़ाम सेंटर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं change of exam centre, the candidate appearing for the improvement of performance examination for the मतलब सीनियर सेकेंडरी या फिर secondary examination conducted by CBSE has to appear from a centre in the same region from where he she appeared the main examination. However, in case of transfer of the parents from one place to another, the change of centre is allowed subject to fulfilment of the following condition. अगर आप ये ये कंडीशन फॉलो मतलब फुलफिल कर पाते हैं तब आप मतलब अपना सेंटर चेंज कर सकते हैं। पहला है कि the parent produce valid document evidence For transfer from one place to another, मतलब जो आपका फादर का अगर ट्रांसफ़र हुआ है या फिर वन प्लेस टू अनदर आपका मूवमेंट हुआ है तो उसका कुछ आपका मतलब कि एविडेंस चाहिए होगा, ठीक है। फिर है अगला, request for change of examination centre is received one week before the date of commencement of examination of the year, मतलब कि आपको कम से कम एक वीक पहले आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा अगर आप एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करवाना चाहते हैं तो। और फिर ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि change of examination centre is considered only subject to availability of question papers at the requested place of centre, मतलब कि जो क्वेश्चन पेपर है वो भी गिनती के ही आते हैं हर सेंटर में, तो अगर आप मतलब पहले कॉन्टैक्ट कर लेते हैं तो सही है, अगर लास्ट में करते हैं तो फिर वो अवेलेबिलिटी ऑफ क्वेश्चन पेपर के हिसाब से आपको बताया जाएगा कि आपका सेंटर चेंज हुआ है कि नहीं, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं सेंटर अगर आप चेंज करवाना चाहते हैं उसके लिए। अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर करते हैं जो कि हर स्टूडेंट का डाउट होता है कि how many times can a candidate appear in the improvement exam. तो इसका सिंपल आंसर है तो एक सिर्फ और सिर्फ मतलब एक ही बार दे सकते हैं, तो यहाँ पर मतलब मेंशन कर रखा है। फिर है can a candidate appear for improvement exam as well as additional subject. तो अभी जैसा कि मैंने बताया कि एडिशनल सब्जेक्ट आप within six year of passing मतलब दे सकते हैं, तो आप यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं as per rules the candidate can appear for improvement exam in one or more subject but he she can not appear for additional subject as well as improvement at the same time, मतलब सेम टाइम पे आप दोनों के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। फिर है कि do candidates have to appear in all the subjects when attempting improvement. तो फ्रेंड्स नहीं, मतलब आपकी मर्ज़ी है, आप एक में भी दे सकते हैं या फिर सब में भी दे सकते हैं या फिर जितने में आपकी मर्ज़ी है उतने में आप दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स काफ़ी स्टूडेंट का ये भी डाउट रहता है कि क्या हमें थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों में अपियर करना पड़ेगा क्या। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है if a candidate had pass the practical exam but मतलब कि आपको अगर पास कर रखा है आपने प्रैक्टिकल exam ऑलरेडी, तो उस केस में आपको मतलब कि नहीं ज़रूरत है आपको improvement exam में मतलब प्रैक्टिकल देने की। अगर आपने मतलब अगर आपने प्रैक्टिकल में अगर आप कोई स्टूडेंट फेल हो जाता है तो उस केस में आपको थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों देना पड़ता है, ठीक है। फ्रेंड्स कुछ बेसिक सा और डाउट है कि एग्ज़ाम कब होता है, तो वो मैंने बता रखा है मार्च में होता है, मई में रिजल्ट आता है। और फिर a candidate can not appear for improvement exam in the subject which he she fail to pass, मतलब कि जो जिस सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं या फिर पास नहीं कर पाते तो उसमें improvement नहीं दे सकते, ये तो हर कोई जानता ही है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपके जो कॉमनली क्वेश्चंस आप पूछ रहे थे कमेंट्स में वो कवर करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स अब इसमें देख सकते हैं कि आप पहला क्वेश्चन कि इज़ improvement exam हार्ड। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप को पता है कि जो improvement exam का क्वेश्चन पेपर है वो आपका सेम होता है रेगुलर कैंडिडेट्स का, बट आपका जो कॉपी चेकिंग प्रोसेस है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो वो थोड़ा बहुत डिफ़र होता है, बट उसमें मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि आपके मतलब कि मार्क्स कम अवॉर्ड करे जाएंगे या फिर काटे जाएंगे। तो फ्रेंड्स ये टोटली आपके टीचर पे डिपेंड करता है जो आपका पेपर चेक करता है। तो इसमें मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है कि आपके मार्क्स मतलब कम दिए जाएंगे या फिर आपकी मतलब हार्ड चेकिंग करी जाएगी, ऐसा कुछ भी सीन नहीं है। तो नॉर्मल कैंडिडेट की तरह ही आपकी कॉपी चेक होती है, क्वेश्चन पेपर भी ऑलमोस्ट वही रहता है, तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
फ्रेंड्स ये तो वही क्वेश्चन है कि how many times can I give, तो सिर्फ और सिर्फ आप एक बार दे सकते हैं। और जैसे कि मैंने बताया था एडिशनल सब्जेक्ट छः साल में आप दे सकते हैं पास करने के बाद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, does D U accept improvement marks. तो यहाँ पर दे रखा है कि improvement marks is accepted by Delhi University for admission in under graduate courses. There are no there are so many courses जो कि मतलब कि आपके मेरिट बेस पे एडमिशन लेते हैं, तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपने improvement दिया तो आप डी यू में अप्लाई नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स आप मतलब कि एडमिशन ले सकते हैं कॉलेजेस में improvement के marksheet से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि will improvement exam affect my future. तो ये एक पॉजिटिव वे में है कि yes, improvement exam are helpful for a student life if he get not good marks. मतलब कि अगर आप अच्छे मार्क्स नहीं कर पाते तो आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप अपने मार्क्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं और फिर आप जहाँ पर भी एलिजिबल नहीं है वहाँ पर एलिजिबल हो सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what happen if I score less. अगर आपके मार्क्स कम हो जाते हैं improvement में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपकी जो प्रीवियस मार्क्स है, प्रीवियस वाली marksheet है, वही आपकी एप्लीकेबल होगी। और फ्रेंड्स एक और मतलब क्वेश्चन पूछा जा रहा था जो कि है कि what will happen if I score less या फिर fail in twelfth improvement exam. तो फ्रेंड्स आप अगर फेल भी हो जाते हैं तो अगर आपका मन करे तो आप इम्प्रूव वो सॉरी कंपार्टमेंट exam दे सकते हैं improvement exam का भी। और अगर आप नहीं देना चाहते तो फिर आपकी जो प्रीवियस ईयर की जो मतलब marksheet है वो वैलिड रहेगी, तो आपको कोई चिंता की बात नहीं है। बस आपकी जो improvement की marksheet है उसमें आपको फेल लिखा रहेगा, तो उसका मतलब आ, मतलब उससे उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मतलब कि आपकी जो प्रीवियस marksheet है उसमें इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, तो मैं मतलब और भी आपके जो डाउट्स है वो अगली वीडियो में और कवर कर दूंगा। तो इस वीडियो के नीचे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, आपके कुछ मतलब डाउट्स रहते हैं या फिर कुछ आप सजेशन देना चाहते हैं वो आप नीचे दे सकते हैं कमेंट्स में। और फ्रेंड्स जैसे marksheet से रिलेटेड काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे, तो मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखी है, ऊपर आई बटन पे आपको मिल जाएगी या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, कोई अपडेट आता है तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो take care and bye bye.